Hello intelligence, this is Akshay Chopra welcoming you to Akshay Chopra Maths. ये प्री बोर्ड्स और बोर्ड का सीज़न चल रहा है। I hope आपकी प्री बोर्ड्स की टेंथ क्लास की प्रेपरेशंस काफ़ी अच्छे से चल रही होंगी। और इन्हीं प्रेपरेशंस के बीच में CBSE ने टेंथ क्लास की ऑफिशियल डेट शीट हमें दे दी है। इस डेट शीट के अकॉर्डिंग देखना आपका जो फर्स्ट पेपर है that is going to start from February fifteen twenty twenty four. Okay, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग फरवरी फिफ्टीन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर को आपका फर्स्ट पेपर है, जिसमें आपके पास पेंटिंग, ठीक है, राई, गुरुंग, तमरा, शपरा, ये सारे आपके एग्जाम्स आने वाले हैं। देखना उसके बाद जो सिक्सटीन फरवरी है, सिक्सटीन फरवरी को अगेन डेटा साइंस, मार्केटिंग, ये सारे माइनर सब्जेक्ट्स होते हैं बेटा, ठीक है। काफ़ी कम बच्चे इन्हें ऑप्ट करते हैं। तो बेसिकली जो आपका ऑफिशियली हम कहें टेक्निकली स्टार्ट होने वाला है that is from nineteen of the February, ठीक है। नाइनटीन फरवरी से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं। जिन्होंने संस्कृत ऑप्ट कर रखी है तो उनके लिए पेपर संस्कृत का फर्स्ट पेपर होने वाला है और वो नाइनटीन फरवरी से स्टार्ट होंगे, ठीक है। और फिर ट्वेंटियथ को अगेन आपकी लैंग्वेजेस आ जाएंगे, गुजराती, मराठी, तमिल, तेलुगु, ओके। और देखा जाए तो जो मैक्सिमम बच्चों के पास होता है that is paper Hindi, ठीक है, जो कि Hindi course B, course A है, जो आपका स्टार्ट होगा ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ फेबररी से, ठीक है। तो टेक्निकली देखा जाए तो आपके एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ फेबररी से, ओके। उसके बाद देखो ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी के बाद जो मेन आपका ये लैंग्वेजेस का पेपर आ गया, ठीक है, स्पेनिश, कश्मीरी, मिज़ो, पंजाबी का पेपर जो काफ़ी ऑप्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या बेटा इंग्लिश का पेपर आ गया, ठीक है, इंग्लिश ग्रामर जिसमें और लिटरेचर, लैंग्वेज सब कुछ इंक्लूडेड है, that is from twenty six of February, that is twenty six of February, okay. उसके बाद बड़ी इंटरेस्टिंग बात है बेटा, सेकेंड मार्च को आपका जो मेन पेपर है वो है साइंस का पेपर, ठीक है। अब स्टूडेंट सोचेंगे भी ट्वेंटी सिक्स फरवरी को एग्ज़ाम है, उसके बाद ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट और फर्स्ट मार्च, ठीक है। हमारे पास कितनी छुट्टियाँ आ गई बेटा? आप इसमें ट्वेंटी सिक्स का डे भी तो काउंट कर लो, ट्वेंटी सिक्स डे भी तो काउंट कर लो, ठीक है। तो ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट, लेकिन बेटा वन, ये वन टू थ्री फोर चार छुट्टियां नहीं है आपको साइंस में बेटा, ट्वेंटी नाइन की भी तो आपको एक छुट्टी आ गई। क्यों? क्योंकि this is the year twenty twenty four which is leap year, और लीप ईयर में आपको पता है एक दिन एक्स्ट्रा मिलता है फरवरी में। तो टेक्निकली देखा जाए तो आपको पाँच दिन मिल गए साइंस का पेपर डिस्कस करने के लिए। मेरी बात को समझ गए? तो इन पाँच दिनों में साइंस की तीनों बुक्स आप बड़े अच्छे से ख़त्म कर सकते हो, ठीक है। तो ट्वेंटी सिक्स को एक बुक ख़त्म कर सकते हो, ट्वेंटी सेवन को सेकंड बुक, ट्वेंटी एट को थर्ड बुक। उसके बाद बेटा ट्वेंटी नाइन और फर्स्ट ये दोनों दिन मिला के जम के रिवीजन हो सकती है, इंक्लूडिंग सैम्पल पेपर्स, ठीक है। तो साइंस के लिए तो बड़ी अच्छी बात होगी। अब सेकंड मार्च के बाद देखो जो नेक्स्ट आपका मेन पेपर होने वाला है सेकंड मार्च के बाद social science which is to the Seventh of March, second March के बाद जो मेन पेपर आपका होने वाला सेवन्थ मार्च को, यानी कि एक सेकंड का दिन मिल गया, थर्ड का मिल गया, फोर्थ का मिल गया, फिफ्थ और सिक्स्थ, इसमें भी बेटा आपको पाँच दिन मिल गए। एसएसटी में भी आपको पाँच दिन मिल गए, जो कि ज़रूरत भी थी एक्चुअली, क्योंकि एसएसटी बहुत वास्ट सब्जेक्ट है, बहुत ज़्यादा इसमें चार तो बुक्स होती हैं, उसके बाद ठीक है ना आपके चैप्टर्स भी इतने हैं। देखो उसके बाद अपना एसएसटी के बाद आ गया इलेवेंथ मार्च को, इलेवेंथ मार्च को आ गया मैथमेटिक्स का paper, depending upon your choice आपने स्टैंडर्ड ऑप्ट कर रखा है या बेसिक ऑप्ट कर रखा है। तो सेवन्थ को अगर एसएसटी का पेपर है तो एट्थ, नाइन्थ और टेंथ तीन दिन आपके पास है मैथमेटिक्स के लिए, तीन दिन है आपके पास मैथमेटिक्स के लिए, जो कि मैं समझता हूँ काफ़ी अच्छे दिन है। ठीक है, तीन दिन बहुत है, ज़्यादा दिन भी अच्छे नहीं होते क्योंकि फिर भी स्टूडेंट आलस कर जाते हैं, वो कहते हैं कि चलो एक दो छुट्टियाँ तो हम आराम करेंगे, पढ़ेंगे हम तीन दिन में। तो मैथमेटिक्स में तीन दिन आपको बहुत अच्छे हैं बेटा, बड़े अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हो आप इन तीन दिनों में। तो ये थी बेटा आपकी डेट शीट, ठीक है, जो लास्ट में जो काफ़ी बच्चे ऑप्ट करते हैं, लास्ट में जो काफ़ी बच्चे ऑप्ट करते हैं दैट इज़ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये रहा information technology, computer applications and artificial intelligence. ठीक है, आजकल तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है, काफ़ी बच्चे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को ऑप्ट करते हैं। ठीक है, तो बेटा ये थी आपकी आज की डेट शीट। तो मैं इस डेट शीट का पीडीएफ का लिंक सब कुछ डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हम प्री बोर्ड्स के सैम्पल पेपर डिस्कस कर रहे हैं, तो आई होप वो सैम्पल पेपर्स की सारी वीडियोस आप देख रहे होंगे जिसमें बेसिक और स्टैंडर्ड सारे सैम्पल पेपर डिस्कस कर रहे हैं, प्लस सारी की सारी बुक मैंने सोल्व करवा रखी है इसी चैनल पे, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ओके, जहाँ कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम आती हो तो प्लीज़ डू कमेंट, तो मैं रिप्लाई करूँगा, आपकी प्रॉब्लम सोल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। तो till then good bye and take care students, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।